हाई फ्रेंड टेश्टी फूड में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज हम बनाएंगे गुजरात की फेमस रेसिपी गाठिया और ये बनाने में बहुत आसान है तो चलिए देख लेते हैं अपनी ये रेसिपी चलिए शुरू करते हैं उसके लिए हमने ये आप ले लिया हम इस्तेमाल करेंगे 100 ml ही पानी इसमें हम डाल देंगे इतना सा मीठा सोडा अब इन सारी चीजों को हम फेट लेंगे देखिए इसे फेटते फेटते ये बिल्कुल वाइट हो चुका है अब हमने यहां पर एक बाउल ले लिया बाउल में डाल देते हम बेसन इसमें हम डा देंगे क्रस्ट करके आजवायन नमक डाल देंगे इसमें टेस्टर दूसार फोड़ा डाल देके इसमें पिसी हुई लाल मेच अब हम इसे हमने जो पानी और ऑईल का जो फेट के रखा था हम इसी से इसे फेच़सार हो और यह मैंने उसी पानी से फेटा है, यह जो डो है, हमें बिल्कुल सॉफ्ट इसी तरीके का डो रखना, टाइट नहीं रखना है, टाइट रखने से क्या होता है, जो गाठिया है, वो बहुत जादा टाइट हो जाती, अगर हम इस तरीके का रखेंगे, जो हमारी गाठिया ब गाठिया बनाने के लिए हमें यह इस्टा सेव वाली चाहिए होती है, हम इसे लगा लेंगे, मसीन में हम अपना मिस्रड भर देते हैं, इसे हम बन कर देते हैं, देखिए यहां हमारी ओयल गरम हो चुकी है, अब इसमें हम अपनी गाठिया को निकाल देते हैं, इस तरीके स देखिए हमारी गाठिया कितनी अच्छी तरीके से फूल भी गई है अब इसे हम बलट देते हैं तो देखिए हमारी गाठिया पप चुकी है ये कलर ना चेंज करने पार बस थोड़ा सा क्रिस्पी हो ज़ए और इसे हम निकाल लेते हैं इसी तरीके से हम अपनी सारी गाठिया बनाकर रेडी कर लेते हैं तो देखिए फ्रेंड हमारी गाठिया बन चुकी है आप देखेंगे कितनी सॉफ्ट बनी है ये देखिए मैं इसे तोड़ के भी दिखाती है ये देखिए कितनी अच्छी तरीके से ये तूट रही है तो इसी तरीके से आप भी बना कर ट्राइस कीजिएगा वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भोले थाइंक्यो फार वचिंग